श्री नरसिंह पुराण के अट्ठानवे अध्याय में क्षत्रिय आदि वर्णों के धर्म और ब्रह्मचर्य तथा गृहस्थ आश्रम के धर्मों का वर्णन। श्री हारित मुनि बोले, अब मैं क्रमशः क्षत्रिय आदि वर्णों के लिए विहित नियमों का यथावत वर्णन करूँगा, जिनके अनुसार क्षत्रिय आदि को अपना व्यवहार निभाना चाहिए। राजपद पर स्थित क्षत्रिय को उचित है कि वह धर्मपूर्वक प्रजा का पालन करे, उसे भली भांति वेद अध्ययन और विधि पूर्वक यज्ञ भी करने चाहिए। धर्म बुद्धि से युक्त होकर श्रेष्ठ ब्राह्मणों को दान दे, सदा अपनी ही स्त्री में अनुरक्त रह के पर स्त्री का त्याग करे। नीति शास्त्र का अर्थ समझने में निपुण हो, संधि और विग्रह का तत्व समझे, देवता और ब्राह्मणों में भक्ति रखे, पितरों का पूजन श्राद्ध आदि कर्म करे, धर्मपूर्वक ही विजय की इच्छा करे, अधर्म को भली भांति त्याग दे। इस प्रकार आचरण करने वाला क्षत्रिय उत्तम गति को प्राप्त होता है। वैश्य को चाहिए कि वह विधिवत गोरक्षा, कृषि और व्यापार करे तथा अपनी शक्ति के अनुसार दान, धर्म और गुरु सेवा भी करे। लोभ और दम से सत्ता दूर रहे, सत्यवादी हो, किसी के दोष नहीं देखे, मन और इंद्रियों को संयम में रख के पर स्त्री का त्याग करे और अपनी ही स्त्री में अनुरक्त रहे। यज्ञ काल में शीघ्रतापूर्वक ब्राह्मणों का धन से सम्मान करे तथा आलस्य छोड़ करके प्रतिदिन यज्ञ अध्ययन और दान करता रहे। श्राद्ध काल प्राप्त होने पर पितृ श्राद्ध अवश्य करे और नित्य प्रति भगवान श्री नरसिंह देव का पूजन करे। अपने धर्म का पालन करने वाले वैश्य के लिए यही कर्तव्य कर्म बतलाया गया है। पूर्वोक्त कर्म का पालन करने वाले वैश्य निस्संदेह स्वर्ग लोक का अधिकारी होता है। शूद्र को चाहिए कि वह यत्न पूर्वक इन तीनों वर्णों की सेवा करे और ब्राह्मणों की तो दास की भांति विशेष रूप से शुश्रूषा करे। किसी से मांग कर नहीं, अपनी ही कमाई का दान करे, जीविका के लिए कृषि कर्म करे, प्रत्येक मास में न्याय और धर्म के अनुसार ग्रहों का पूजन करे, पुराना वस्त्र धारण करे, ब्राह्मण का जूठा बर्तन मांझे, अपनी स्त्री में अनुराग रखे, पर स्त्रियों को दूर से ही त्याग दे। ब्राह्मण के मुख से पुराण कथा श्रवण करे, भगवान नरसिंह का पूजन करे, इसी प्रकार ब्राह्मणों को श्रद्धापूर्वक नमस्कार करे, राग द्वेष त्याग दे और सत्य भाषण करे। इस प्रकार मन, वाणी, शीर और कर्म से आचरण करने वाला शूद्र पाप रहित होकर पुण्य का भागी होता है और मृत्यु के पश्चात इंद्रलोक को प्राप्त होता है। मुनिंद्रगण, वर्णों के ये नाना प्रकार के धर्म मैंने आप लोगों से क्रमशः कहे हैं। इन्हें श्रेष्ठ ब्राह्मणों ने बतलाया है। अब मैं क्रम से प्रथम ब्रह्मचर्य आश्रम के धर्म बता रहा हूँ, आप लोग सुने। श्री हारित मुनि बने। उपनयन संस्कार हो जाने के बाद ब्रह्मचारी बालक सदा गुरुकुल में निवास करे। उसको चाहिए कि मन, वाणी और कर्म से गुरु का प्रिय और हित करे।
वह ब्रह्मचर्य का पालन, भूमि पर शयन और अग्नि की उपासना करे, गुरु के लिए जल का घड़ा भर कर लावे और हवन के निमित्त समिधा ले आवे। इस प्रकार सर्वप्रथम ब्रह्मचर्य आश्रम में रहकर विधि पूर्वक अध्ययन करना चाहिए। जो विधि का त्याग करके अध्ययन करता है, उसे उस अध्ययन का फल प्राप्त नहीं होता। उसकी विद्या सफल नहीं होती। विधि की अवहेलना करके वह जो कुछ भी कर्म करता है, विधि भ्रष्ट एवं नास्तिक होने के कारण उसे उसका फल नहीं मिलता है। इसलिए गुरुकुल में रह करके अपने अध्ययन की सफलता के लिए उपयुक्त व्रतों का आचरण करना चाहिए और गुरु के निकट समस्त शौचाचारों को सीखना चाहिए। ब्रह्मचारी सावधान और एकाग्रचित रह करके मृगचरम, पलाशदंड, मेखला, जनेऊ धारण करे। अपनी इंद्रियों को वश में रख करके सायकाल और प्रातःकाल भिक्षा से मिला हुआ अन्न भोजन करे। गुरु के कुल में और उसके कुटुंबी बंधु बांधवों के घर में भिक्षा नहीं मांगे। दूसरों के घर ना मिले तो पूर्वोक्त घरों में से भी भिक्षा ले सकता है। किंतु यथासाध्य पूर्व पूर्व ग्रहों का त्याग करे। अर्थात पहले कहे हुए गुरु ग्रह या गुरुकुल की त्याग करके अन्यत्र भिक्षा ले। नित्य आचमन करके शुद्ध चित्त होकर के गुरु की आज्ञा से भोजन करे। रात्रि बीतने पर गुरु से पहले ही अपने आसन से उठ जाए और गुरु के लिए कुश, मिट्टी, दातन और वस्त्र आदि अन्य सामान एकत्र करके उनको दे। गुरु जी के स्नान कर लेने पर स्वयं यत्न पूर्वक स्नान करे। ब्रह्मचारी सदा व्रत रखे और काठ आदि से दंत धावन ना करे। छाता, जूता, उपटन गंध युक्त इत्र आदि और फूल माला आदि को त्याग दे। विशेषतः नाच गान और ग्राम्य कथा क्रम वार्ता एवं स्त्री संग का श्रद्धा पर त्याग करे। मधु मांस और रस स्वाद अर्थात जिया के स्वाद को त्याग दे। स्त्रियों से लग रहे, काम क्रोध लोभ तथा दूसरे मनुष्यों के अपवाद निंदा का प्रत्याग करे। स्त्रियों की ओर देखने, उनका स्पर्श करने और दूसरे जीवों की हिंसा करने आदि से बच कर रहे। सब जगह अकेले ही शयन करे। यदि कभी स्वप्न दोष हो जाए तो ब्रह्मचारी द्विज को चाहिए कि वह स्नान करके सूर्य और अग्नि की आराधना करे तथा इस ऋचा का जाप करे। पुनर्माम ईश्वर और परलोक के अस्तित्व पर विश्वास करता हुआ ब्रह्मचारियों के लिए उचित व्रत के पालन में तत्पर रह करके, जितेंद्रिय होकर के प्रतिदिन न्यायता प्राप्त त्रिकाल संध्या की उपासना करें। संध्या कर्म समाप्त होने पर गुरु के चरणों में प्रणाम करे और यदि सुयोग प्राप्त हो तो माता पिता के चरणों में भी भक्ति पूर्वक प्रणाम करें। इन तीनों के संतुष्ट होने पर संपूर्ण देवता प्रसन्न रहते हैं। इसलिए ब्रह्मचारी को चाहिए कि डा छोड़ करके इन तीनों के शासन में रहे।
यथासंभव चार, दो अथवा एक ही वेद का अध्ययन पूर्ण करके गुरु को दक्षिणा दे, फिर अपनी इच्छा के अनुसार कहीं भी निवास करे। यदि वह विद्वान ब्रह्मचारी विरक्त हो, तब तो संन्यासी हो जाए, किंतु यदि उसका विषय भोगों के प्रति अनुराग हो तो ग्रस्त आश्रम में प्रवेश करे। द्विजो, रागी पुरुष यदि संन्यासी हो जाए तो वह निश्चय ही नरक में जाता है, जिसकी जिहा, उपस्थ, उदर और वाणी शुद्ध हो, अर्थात जो स्वाद, काम और बुभुक्षा को जीत चुका हो और सत्यवादी या मौन रहता हो, वह पुरुष यदि ब्रह्मचर्यवान ब्राह्मण हो तो वह विवाह न करके संन्यास ले सकता है। इस प्रकार जो आलस्य त्याग करके विधि का पालन करते हुए ही समय यापन करता है, वह ब्रह्मचारी अधिकाधिक दृढ़ व्रत वाला होता है। जब ब्रह्मचारी पूर्वोक्त विधि का सहारा लेकर के गुरु सेवा परायण हो, पृथ्वी पर भ्रमण करता है, वह दुर्लभ विद्या को भी सीख करके उसके संपूर्ण फलों को प्राप्त कर लेता है। श्री हारित मुनि कहते हैं, पूर्वोक्त रीति से वेद अध्ययन समाप्त करके श्रुति तथा अन्य शास्त्रों के अर्थ एवं तत्व का ज्ञान रखने वाला ब्रह्मचारी विद्वान गुरु से आशीर्वाद प्राप्त करके विधि पूर्वक समवर्तन संस्कार आरंभ करे। फिर जिसके नाम और गोत्र अपने से भिन्न हो, जिसके भाई भी हों, जो सुंदरी एवं शुभ लक्षणों वाली हो, जिसके शरीर के सभी अवयव अविकल हों और जिसका आचरण उत्तम हो, ऐसी कन्या के साथ विवाह करे। जिसके शरीर का रंग कपिल हो, जो अधिकांगी या रोगनी हो, बहुत बोलने वाली और अधिक रोम वाली हो, जिसका कोई अंग विकृत या हीन हो और जिसकी सूरत डरावनी हो, ऐसी कन्या से विवाह नहीं करे। जिसका नाम नक्षत्र, वृक्ष या नदी के नाम पर रखा गया हो, अथवा जिसके नाम के अंत में पर्वतवाचक शब्द हो, अथवा जो पक्षी, सांप और दास आदि अर्थ वाले नामों से युक्त हो, या जिसका भयंकर नाम हो, ऐसी कन्या से विवाह नहीं करे। जिसके शरीर के सभी अवयव सुडौल हों, नाम कोमल और मधुर हो, जो हंस या गजराज की समान मंद एवं लीला युक्त गति से चलने वाली हो, जिसके अधर दांत और केश पतले हों, एवं जिसका शीर कोमल हो, ऐसी कन्या से विवाह करे। श्रेष्ठ जाति को चाहिए कि यथासंभव सर्वोत्तम ब्राह्म विधि से विवाह करे। इस प्रकार वर्ण धर्म के अनुसार विवाह संस्कार पूर्ण करना चाहिए। इसके बाद विद्वान द्विज को चाहिए कि प्रतिदिन सूर्योदय से पूर्व उठ करके शौच आदि के अनंतर दंत धावन करके तुरंत स्नान कर ले। प्रतिदिन रात में सोकर उठने के बाद मुख प्रयूषित होने के कारण मनुष्य अपवित्र रहता है।
अतः शुद्धि के लिए सूखा या गीला दंत धावन अवश्य चबाना चाहिए। दांत उनके लिए खादिर, कदम, करंज, वट, अपामार्ग, बिल्लो, मदार और गुलर, ये वृक्ष उत्तर माने, उत्तम माने गए हैं। दंत धावन के लिए उपयुक्त काष्ठ और उसकी उत्तमता का लक्षण बता रहा हूँ। जितने कांटे वाले वृक्ष हैं, वे सभी पवित्र हैं। जितने दूध वाले वृक्ष हैं, वे सभी यश देने वाले हैं। दातुन की लकड़ी की लंबाई आठ उंगल की बताई जाती है तथा बित्ता मात्र उसकी लंबाई होनी चाहिए। ऐसी दातन से दांतों को स्वच्छ करना चाहिए, परंतु साधु शिरोमणियों, प्रतिपदा, अमावस्या, षष्ठी और नमी को काठ की दातन नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उक्त तिथियों को यदि दांत से काठ का संयोग हो जाए तो वह सात पीढ़ी तक के कुल को दग्ध कर डालता है। जिस दिन दातुन नहीं मिले या जिस दिन दातुन करना निषिद्ध है, उस दिन बारह बार जल का कुल्ला करके मुख की शुद्धि कर लेने की विधि है। दातुन के बाद स्नान करें, फिर मंत्र पाठ पूर्वक आचमन करके पुनः आचमन करना चाहिए। मंत्र पाठ पूर्वक अपने ऊपर भी जल छिड़के और सूर्य के लिए अर्घ के तौर पर जलांजलि भर कर उछालें। अव्यक्त जन्मा ब्रह्मा जी की वरदान से प्रबल हुए मंधे नामक राक्षस प्रतिदिन प्रातःकाल आकर सूर्य के साथ युद्ध करते हैं। किंतु जब गायत्री से अभिमंत्रित जलांजलि सूर्य देव के सामने उछाली जाती है, तब वह उन समस्त सूर्य वैरी मंधेर नाम के राक्षसों को मार भगाती है। तत्पश्चात महाभाग मरीचि और ब्राह्मणों और सनक आदि योगियों द्वारा रक्षित होकर भगवान सूर्यदेव आकाश में आगे बढ़ते हैं। इसलिए द्विज को चाहिए कि साई और प्रातःकाल की संध्या का कभी उल्लंघन नहीं करे। जो मोह संध्या का उल्लंघन करता है, वह अवश्य नरक में पड़ता है। यदि सायकाल में मंत्र पाठ पूर्वक आचरण करके अपने ऊपर जल छिड़क करके फिर भगवान सूर्य को जलांजलि अर्पित की जाए और उसकी परिक्रमा करके पुनः जल का स्पर्श किया जाए तो वह द्विज शुद्ध हो जाता है। प्रातःकाल की संध्या तारों के रहते रहते विधि पूर्वक आरंभ करे और जब तक तारों का दर्शन हो तब तक गायत्री का जप करता रहे। तत्पश्चात घर में आकर के विद्वान पुरुष को स्वयं हवन करना चाहिए। फिर जो भृत्य, पालनीय, कुटुंबी जन तथा दास आदि हों, उनके भरण पोषण के लिए विद्वान ग्रस्त चिंता आवश्यक प्रबंध करे। इसके बाद शिष्यों के हित के लिए कुछ देर तक स्वाध्याय करे। उत्तम द्विज को चाहिए कि अपनी रक्षा के लिए ईश्वर का सहारा लेके फिर दूर जाकर के पूजा के लिए कुश, फूल और हवन के लिए समिधा आदि ले आवे।
और पवित्र स्थान में एकाग्रचित से बैठ करके मध्यान्ह कालिक क्रिया संध्या उपासना आदि करे। अब हम थोड़े में स्नान की विधि बतला रहे हैं, जो समस्त पापों को नष्ट करने वाली है। उस विधि से स्नान करके मनुष्य तत्काल पापों से मुक्त हो जाता है। बुद्धिमान पुरुष को चाहिए कि स्नान के लिए कुश और तिलों के साथ शुद्ध मिट्टी ले और प्रसन्न चित्त होकर शुद्ध और मनोहर नदी के तट पर जाए। नदी के होते हुए छोटे जलाशयों में स्नान नहीं करे। वहाँ पवित्र स्थान पर उसे छिड़क करके कुश और मृतका आदि रख दे। फिर विद्वान पुरुष मिट्टी और जल से अपने शीर को यत्नपूर्वक लिप्त करके शुद्ध स्नान के द्वारा उसे धो करके पुनः आचमन करें। तदनंतर स्वच्छ जल में प्रवेश करके जलेश वरुण का नमस्कार करें। फिर मन ही मन भगवान विष्णु का स्मरण करते हुए जहाँ कुछ अधिक जल हो वहाँ डुबकी लगावे। इसके बाद स्नान समाप्त करके मंत्र पाठ पूर्वक आचमन करके वरुण संबंधी पवमान मंत्रों द्वारा वरुण देव का अभिषेक करे। फिर कुश के अग्रभाग पर स्थित जल से अपना यत्न पूर्वक मार्जन करें और इदम विष्णुर्विचक्रमे इस मंत्र का पाठ करते हुए अपने शरीर के तीन भागों में क्रमशः मृतिका का लेप करे। तत्पश्चात भगवान नारायण का स्मरण करते हुए जल में प्रवेश करे। जल के भीतर भली प्रकार डुबकी लगा करके तीन बार अघमर्षण पाठ करे। इस प्रकार स्नान करके कुश और तिलों द्वारा देवताओं, ऋषियों और पितरों का तर्पण करे। इसके बाद समाहित चित्त होकर जल से बाहर निकल करके तट पर आकर के धुले हुए दो श्वेत वस्त्रों को धारण करे। इस प्रकार धोती और उत्तरीय धारण करके अपने केशों को ना फटकारे। अत्याधिक लाल और नील वस्त्र धारण करना भी उत्तम नहीं माना गया है। विद्वान पुरुष को चाहिए कि जिस वस्त्र में मल या दाग लगा हो अथवा जिसमें किनारे ना हो, उसका भी त्याग करे। इसके पश्चात विज्ञ पुरुष मिट्टी और जल से अपने चरणों को धोए, फिर खूब देखभाल करके शुद्ध जल से तीन बार आचमन करे। दो बार जल लेकर मुँह धोवे, पैर और सिर पर जल छिड़के, फिर तीन बार आचमन करके क्रमशः अंगों का स्पर्श करे, अंगूठे और तर्जनी से नासिका का स्पर्श करे, अंगुष्ठ और कनिष्का से नाभि का स्पर्श करे, हृदय का करतल से स्पर्श करे, तदनंतर समस्त अंगुलियों से पहले सिर का, फिर बाहों का स्पर्श करे। इस प्रकार आचमन करके ब्राह्मण शुद्ध हृदय हो, हाथ में कुश ले, पूर्व की ओर मुख करके एकाग्रता पूर्वक कुशासन पर बैठ जाए और आलस्य को त्याग करके शास्त्रोक्त विधि से तीन बार प्राणायाम करे। तत्पश्चात वेद माता गायत्री का जप करते हुए जप यज्ञ करे। जप यज्ञ तीन प्रकार का होता है, उसका भेद बताते हैं, आप लोग सुनिए।
वाचिक, उपांशु और मानस। तीन प्रकार का जप कहा गया है। इन तीनों जप यज्ञों में उत्तरोत्तर जप श्रेष्ठ है। अर्थात वाचिक जप की अपेक्षा उपांशु और उसकी अपेक्षा मानस जप श्रेष्ठ है। अब इनके लक्षण बताते हैं। जप करने वाला पुरुष आवश्यकता के अनुसार ऊँचे, नीचे और समान स्वरों में बोले जाने वाले स्पष्ट शब्द युक्त अक्षरों द्वारा जो वाणी से सुस्पष्ट शब्द उच्चारण करता है, वह वाचिक जप कहलाता है। इस प्रकार जो तनिक सा होठों को हिला करके धीरे धीरे मंत्र का उच्चारण करता है और मंत्र को स्वयं ही कुछ कुछ सुनता या समझता है, उसका वह जप उपांशु कहलाता है। बुद्धि के द्वारा मंत्राक्षर समूह के प्रत्येक वर्ण, प्रत्येक पद और शब्दार्थ का जो चिंतन एवं ध्यान किया जाता है, वह मानस जप कहा जाता है। जप के द्वारा प्रतिदिन जिसका स्तवन किया जाता है, वह देवता प्रसन्न होता है और प्रसन्न होने पर वह विपुल भोग तथा नित्य मोक्ष सुख को भी देता है। यक्ष, राक्षस, पिशाच आदि और सूर्य आदि देवताओं को दूषित करने वाले राहु केतु आदि ग्रह भी जप करने वाले पुरुष के निकट नहीं जाते, दूर से ही भाग जाते हैं। द्विज को चाहिए कि वह आलस्य का त्याग करके प्रतिदिन तारों को देख करके, अर्थात तारों के रहते रहते स्नान करके, गायत्री के अर्थ में मन लगा करके गायत्री मंत्र का जप करे। जो द्विज अधिक से अधिक एक हज़ार, साधारणता एक सौ अथवा कम से कम दस बार प्रतिदिन गायत्री का जप करता है, वह पापों में लिप्त नहीं होता है। इसके बाद सूर्यदेव को पुष्पांजलि अर्पित करके अपनी भुजाएँ ऊपर उठा करके ओम उदत्यम जातवेसम इस मंत्रों का जप करे। फिर प्रदक्षिणा करके सूर्यदेव को प्रणाम करे। तत्पश्चात विद्वान पुरुष प्रतिदिन देव तीर्थ से उंगलियों द्वारा देवताओं का तर्पण करे। विज्ञ पुरुष को देवताओं और उनके गणों का, ऋषियों और उनके गणों का तथा पितरों और पितृगणों का प्रतिदिन तर्पण करना चाहिए। तदनंतर स्नान के बाद उतारे हुए वस्त्र को निचोड़ करके पुनः आचमन करे। फिर हाथ में कुश लेकर कुशासन पर बैठ जाए और ब्रह्म यज्ञ की विधि के अनुसार पूर्व की ओर मुख करके बुद्धिपूर्वक ब्रह्म यज्ञ अर्थात वेद का स्वाध्याय करे। तदनंतर खड़ा होकर तिल, फूल और जल से युक्त अर्ध पात्र को अपने मस्तक तक ऊँचे उठा करके हंस सुचिष्यत इस ऋचा का पाठ करते हुए सूर्य देव के लिए अर्घ्य दे। फिर जल में स्थित वरुण देव को नमस्कार करके पुनः घर पर आ जाए और वहाँ पुरुष सुख से भगवान विष्णु का विधिवत पूजन करे। तदनंतर विधि पूर्वक बलि वैश्य देव कर्म करे।
इसके बाद जितनी देर में गो दुही जाती है, उतनी देर तक द्वार पर अतिथि के आने की प्रतीक्षा करें। यदि कई तिथि आ जाएँ तो उनमें से जिसे पहले कभी ना देखा हो, उसका सम्मान सबसे पहले करना चाहिए। द्वार पर आकर अतिथि के खड़े होकर भली भांति अगवानी करने से ग्रस्त के ऊपर दक्षिण, गृहपत्य और आवाहनीय तीनों अग्नि प्रसन्न होते हैं। आसन देने से देवराज इंद्र को प्रसन्नता होती है। अतिथि के पैर धोने से उस ग्रस्त के पितृगण तृप्त होते हैं। अन्न आदि भोज्य पदार्थ अर्पण करने से प्रजापति प्रसन्न होते हैं, इसलिए ग्रस्त पुरुष को चाहिए कि वह अतिथि का पूजन करे। इसके पश्चात भक्तिमान पुरुष प्रतिदिन भगवान विष्णु की भक्ति पूर्वक पूजा करके उसका चिंतन करे। फिर संन्यासी विरक्त एवं ब्रह्मचारी को भिक्षा दे। सब प्रकार से तैयार किए हुए अन्न में से समस्त व्यंजनों से युक्त कुछ अन्न निकाल करके प्रतिदिन यत्न पूर्वक संन्यासी को देना चाहिए। बड़ी वैश्य करने के पहले भी यदि भिक्षु भिक्षा के लिए आ जाए तो उसे अवश्य भिक्षा देनी चाहिए, क्योंकि यह दान स्वर्ग में जाने के लिए सीढ़ी का काम देता है। विश्वदेव संबंधी अन्न में से लेकर भिक्षु को भिक्षा देकर के उसे विदा करें। वैश्यदेव कर्म न करने के दोष को वह भिक्षु दूर कर सकता है। फिर सुहागिन और कुमारी कन्याओं तथा रोगी व्यक्तियों को और बालकों एवं वृद्धों को पहले भोजन करा करके उनसे बचे हुए अन्न को ग्रस्त पुरुष स्वयं भोजन करे। भोजन करते समय पूर्व या उत्तर की ओर मुँह करके बैठे और मौन रहे अथवा कम बोले। भोजन से पहले प्रसन्न चित्त से अन्न को नमस्कार करके पृथक पृथक पाँच प्राण वायुओं के नाम मंत्र से अर्थात ओम प्राणाय स्वाहा, ओम अपानाय स्वाहा, ओम व्यानाय स्वाहा, ओम उदानाय स्वाहा, ओम समानाय स्वाहा। इस प्रकार उच्चारण करते हुए पाँच बार प्राण अग्निहोत्र करे। इसके बाद एकाग्रचित होकर के उस स्वादिष्ट अन्न को स्वयं भोजन करे। भोजन के बाद मुँह हाथ धोके आचमन कुल्ला करके अपने उदर का स्पर्श करते हुए इष्ट देव का स्मरण करे। फिर विद्वान पुरुष इतिहास पुराणों के अध्ययन में कुछ समय व्यतीत करे। तदंतर सायकाल आने पर बाहर नदी या जलाशय के तट पर जाकर के विधि पूर्वक संध्या उपासना करे। पुनः रात्रि काल में हवन करके अंतिम अतिथि सत्कार के पश्चात भोजन करे। द्विजातियों के लिए प्रातः और साय दो ही समय भोजन करना वेद विहित है। इसके बीच में भोजन नहीं करना चाहिए। जैसे अग्निहोत्र प्रातः और सायकाल में किया जाता है, वैसे ही दो ही समय भोजन की भी विधि है। इसके अतिरिक्त विद्वान द्विज को चाहिए कि वह प्रतिदिन शिष्यों को पढ़ावे, परंतु अध्ययन के लिए वर्जित समय का त्याग करे। स्मृति में बताए हुए तथा पहले के पुराणों में वर्णित संपूर्ण अन्य अध्याय काल को त्याग दे।
महानवमी अर्थात अश्विनी मास की शुक्ला नमी और द्वादशी तिथि, भरणी नक्षत्र और अक्षय तृतीया में विद्वान पुरुष शिष्यों को ना पढ़ावे। माघ मास की सप्तमी को अध्ययन नहीं करें। सड़क पर चलते समय और उपटन लगाकर स्नान करते समय भी अध्ययन का त्याग करे। अपना हित चाहने वाले ग्रस्त को चाहिए कि विधि पूर्वक दान करे, विशेषतः स्वर्णदान, गौदान, भूमि दान करे। जो दिश्रेष्ठ स्वर्ण आदि पूर्वोक्त वस्तुएँ श्रोत्रिय ब्राह्मणों को दान में देता है, वह सब पापों से मुक्त होकर के स्वर्गलोक में सम्मानित होता है। जो ग्रस्त शुभ आचरणों से युक्त पवित्र और श्रद्धालु रहकर श्रद्धापूर्वक श्राद्ध करता है, वह ब्रह्मलोक को प्राप्त होता है। वह भगवान नरसिंह की कृपा से जाति में उत्कर्ष प्राप्त करता है और सप्तमो ब्रह्मा जी के साथ ही वह मुक्त हो जाता है। विप्रगण, इस प्रकार मैंने आप लोगों से यह सनातन धर्म समूह का संक्षेप से वर्णन किया। जो पुरुष सदग्रस्त के उक्त धर्म का भली भांति प्रयत्न पूर्वक पालन करता है, वह मुक्त होकर भगवान श्री हरि को प्राप्त करता है। इस प्रकार श्री नरसिंह पुराण में गृहस्थ धर्म नामक अट्ठावना अध्याय पूर्ण हुआ।